तोड़ी कुड़ी कित्थे हा नाले यानक तेरे लगिया मेरे नीश कैसे हो आप सब बात करेंगे आज इस वीडियो में एक बाद फिर से जट ब्रदर्स को लिकर अज तो बस जानेंगे करेंगे प्रेडिक्सर कि इसका बजट क्या है और क्या एकस्पेक्टिसन है मेकर्स की उनकी फिल्म को लिकर विल इस फिल्म से डेबियू किया है जाने मने सिंगर जेस्ट मानक प्रम्स इनके अलावा ermा फिल्म में नजरा रहे है गौरी और निकीत डिलो अब बात करें फिल्म को लिकर फिल्म पूई तरह से कॉमेडिय एंट्रेइनर है स्टोरी है दो भाईयों की जो कि एक थोड़ा डिसेंट है तो दूसरा गाईस थोड़ा सा टेडा मेडा है आप समझ सकते हो वेल अगर बात करें फिल्म को लिकर फिल्म की स्टोरी ट्रेलर से समझ में आगी होगी किस तरह की स्टोरी होने वाली है जो इसका बज़ट है अकॉर्डिंग टू दी विकिपीडिया आठ से दस करोड रुपे वहीं जो एक्सपेक्टेशन है मेकर्स की वो यह है कि उनकी फिल्म कम से कम 20 से 25 करोड का कलेक्शन कर सकती है वर्लड वाइड बॉक्स ओफिस से अब बात करते हैं मेरी एक्सपेक्टेशन के साब से की फिल्म आज कितना कलेक्शन करने वाली है पहली बात इसकी स्क्रीन जो भी मिल रही थी उससे आधी हो चुकी है इसके कमपेरजन में रिलीज हुई है एमी वर्लड की फिल्म आजा मेक्सिको चलिये जिसके जलते हैं इसकी स्क्रीन अल्रेडी हाफ हो चुकी है अगर इसको हजार मिल रही थी तो पांसो मिल रही थी तोड़ाई सो वो चीज हो चुकी है अब कलेक्सिक की बात आती है तो ये शिंगर का फैन बेस काफी अच्छा है तो मुझे उमीद आए ये फिल्म काफी अच्छी ऑपनिंग लेगी इंडिया से तो नहीं किया सकता लेकिन ओवर्चीस मार्केट में ये फिल्म definitely करूडों में कलेक्सिन करेगी अब बात करें first day collection के prediction को लिकर कि ये film कितना collection निकाल सकती है अपने पहले दिन तो reports के मताबिक ये film डेट करोड के आसपास collection कर सकती है total all over India gross से और वहीं एक करोड के आसपास collection कर सकती है और सीज मार्केट से तो लगता है कि ये film डाई करोड के आसपास collection कर लेगी करोड रुपे क्या फिल्म उतनी रीकमरी कर भाएगी या फिर नहीं आपकी फिल्म को लेकर क्या है राय कमेंट में मेंसन कीजिएगा और वीडियो को पसंद आई हो लाइक करना सेर करना चैनल पढ़ना हो सब्सक्राइब करना थैंक यू फर वाचिंग कीप सपोर्टिंग बबाई टीक क्यार